नमस्कार दोस्तों, हमारी यूटूब चैनल क्रेजी इंडिया पर आपका हारदिक स्वागत है आज मैं आपके लिए एक महत्तपुन टोपिक लेकर आया हूँ पैरा सिटा मोल लेने से हो सकती है ये पांच बिमारिया इन्हें जानने के लिए किर्पया हमारी वीडियो को देखते रही सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप हमारी सभी वीडियो को हमारे मोबाई लैब क्रेजी इंडिया को गुगल एक स्टोर से डाउनलोड करके भी हमारी सबी वीडियो को देख सकते हैं और अपने लिए फाइदा उठा सकते हैं अब बात करते हैं पैरासिटामोल लेने से हो सकती हैं ये पाँच बिमारियां सिर में मामूली सा दर्द हुआ नहीं कि संगीता ने पैरासिटामोल की गोली गटक ली संगीता ही नहीं बलकि रीमा की त्रहें संगीता की त्रहें रीमा की त्रहें बहुत से लोग ऐसा ही करते हैं लोगों को सेल्प मेडिकेशन एक असान सस्ता और कम समय में होने वाला उबाई लगता है लेकिन कम समय में मिलने वाली रहत जल्द ही सताई आदत में तब्दील हो जाती है और सरीर कई बीमारियों की चपेट में आ जाता है माना की पैरसेटमोल एक ऐसी दर्द निवारक दवा है जिसे दर्द होने पर समाने लोगों के साथ साथ घरबती मलाई भी असानी से ले लेती है और अधिक नुकसान दे ना होने के कां भारते मेडिकल दुकानों पर यह दवा बिना किसी डॉक्тор की स्लिप असानी से ले जा सकती है लेकिन डक्टरी सलाहा के बिना मामूली बुखार से परेसान होने पर भी आप परासिटामॉल की गोली ले लेते हैं और ऐसा आप कई सालों से करते आ रहे हैं तो साबदान हो जाएं क्योंकि हर बार मामूली से दर्द या बुखार में पैरसिटामोल लेना फाइदे से ज़्यादा नुकसान दे हो सकते हैं इसके अधिक इस्तिमाल से सरीर के कई अंगों को नुकसान हो सकते हैं आईए जाने बिना डाक्टर की इसलाह के बिना पैराशिटामोल लेना सरीर के लिए कैसे नुकसान दे हो सकते हैं क्या आपने कभी भी दवा के पैकट पर लिखा देखा है कि ज़्यादा मातरा में पैराशिटामोल लेना लिवर को नुकसान पहुँचा सकते हैं जी हाँ, डाक्टरों का कहना है कि एक व्यक्ति को एक दिन में तीन ग्राम से जादा पेराचिटामॉल नहीं लेनी चाहिए. अगर किसी कारणोंस लेनी भी पड़े तो पहले अपने डाक्टर से पोच लेना चाहिए. गर्बोती और बच्चों के लिए नुक्सान दें. प्रक्षित समझे जाने वाली पेराचिटामॉल की गोली गर्ब में पल रहे बच्चे के पूर्ण विकास में रिकावट पैदा करती है. नेशनल हैल्थ सर्विस के निसार, गर्बोती को बिना डाक्टरी सलहा के पेराचिटामॉल नहीं लेनी चाहिए. टिड़नी पर आसर, दर्द निवारक दवा के रूम में पैराचिटामॉल का लंबे समय तक सेवन करना बहुत हानिकारक है. बिना डाक्टरी सलहा के पीठ दर्द के लिए इसे लेने पर यह लाब के बजाए नुक्षान पहुँचाती है. ब्रिटिस मेडिकल जर्नल में प्रकासित युनिवस्टी आफ सिडनी के सोद करताओं के अनुसार, अर्थराइटिस पीठ दर्द को कम करने के लिए लोग पैराचिटामॉल का इस्तमाल आसानी से करते हैं, पर इसका किटनी पर असर पड़ता है. पेट में गैस की समश्या और तवचा पर अलर्जी. कई मामलों में तो पैराचिटामॉल का अधिक सेवन पेट में गैस की समश्या पैदा कर सकता है. तो अगर आप अपच या पेट में भारीपन से परिशान हैं तो होस्कता है कि ऐसा पेराशिटामोल के सेवन से हो रहा हो इसके अलावा कुछ लोगों को पेराशिटामोल के अधिक सेवन करने से तवचा पर लाल चकते और अलर्जी हो जाती है जिसमें चिस से खुजली या जलन भी होती है अस्थमा की समस्या हलका सा बुखार होने पर ही हम अपने बच्चे को पेराशिटामोल देने लगते हैं विशव स्वास्थे संक्टन कभी मानना है कि बच्चों को 101.3 बुखार होने पर ही पेरसिटमोल दी जानी चाहिए यानि कि इससे कम होने पर उनको पेरसिटमोल नहीं दी जानी चाहिए इससे उनको नुकसान होता है लिवर को नुकसान अगर आप पीलिया या लीवर संबंदी किसी समश्या से पीडित है तो डाक्टर की सलहा लिये बिना पैरसिटामोल खाने से लीवर डैमिज हो सकता है कई मामलों में लीवर फैलियर के भी चांस होते हैं इसलिए दवा को लेने से पहले अपने डाक्टर से सलहा जरूर ले उसकी सलहा लेने के बाद ही आप पैरसिटामोल या किसी भी दवाई के बारे में हम ये बात कह सकते हैं कि उसका सेवन करना चाहिए सुस्ती महसूस होना इसके लावा कई बार पैरसेटमोल लेने के बाद बहुत ज़्यादा सुस्ती महसूस होती है तो ऐसे में डाक्टर से सलहा जरूर ले तो दोस्तो आप भी अपने आप खुद में डाक्टर बनने के वज़ाए आप जब भी आगे से दवाई किसी भी मेडिकल स्टोर से दवाई लें तो डोक्टर की सलहा से ही लेनी चाहिए खुद लेकर पैरसेटमोल या कोई भी दवाई आपको खुद लेकर नहीं खानी चाहिए जब तक कि डोक्टर उसको ना बोले क्योंकि उसके बिना आप उसको सही तरीके से जब आपको उसके जरूरत नहीं भी होती है तब भी आप उसको खा लेते हैं और उसको उसका आपको फाइदा होने के बजाए नुकसान हो जाता है तो दोस्तो आप भी इस नुकसान से बचना चाहते हैं तो आगे से जब भी आप दवाई का सेवन करें, किसी भी दवाई को लें, तो बिना डॉक्टर की सलहा के ना लें, इस्पेशली पेरसेटमॉल और आँखों के संबनती दवाई, तो दोस्तों यह है कि हमारी वीडियो पेरसेटमॉल लेने से होसकती है, यह पांच बिमारियां अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगे, या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो, तो प्लीज आप हमारी वीडियो को लाइक वेशेर करना ना भूलें, इसके साथ साथ आप हमारे यूटुब चैनल, क्रेजी इंडिया को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्यों इस वीडियो में जो उपर आई बटन दिया हुआ है आप उस पर क्लिक करकर भी इस से रिलेटिड और वीडियो को देख सकते हैं और अपने लिए फाइदा उठा सकते हैं इसके साथ साथ दोस्तों आप हमारी सभी वीडियो को हमारे मोबाईल एप क्रेजी इंडिया को गूग वीडियो को देख सकते हैं और अपने लिए फाइदा उठा सकते हैं धन्यवाद दोस्तों